देश भर में आज बकरी ईद बहुत धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। मुबारकबाद देते हुए देश के लिए अमन और शान्ती की कामना की। इस दोरान बच्चों ने भी एक दूसरे को गले लगा कर ईद लजा की मुबारकबाद दी। मुबारकबाद देश के साथ ही अमन और शान्ती के साथ ये दोहर मनाने की अपील की। जैसे हमारे हिंदु भाईयों का हौली क्या कहते हैं दीवाली है। इसी दीवाली ने बलके दीवाली ये हम लोगे बहुत आजीम तहवार है। और हमारे भाईयों की और उनके आने और उनके आने और उनके सहाबार उन से पहले हदर इबाहिम लेश्वाली साल पहले उनकी ये कुर्बानी सुन्नत है। और इस गुर्बानी के हवाले से आज की सबसे बड़ी इबादत जो हम लोगे की कुर्बानी है। इसलिए यहां की इंडियन गौर्वर्मिन्ट का जो लौ है और उनका जो गानुन है उसके इतवार से हम पूरे हिंदुस्तान में और पूरे दुन्या में कुर्बानी होती है। हम लोग आज हमारी कुर्बानी का ज़ुदिन है और यह था लिए हमानार आज की सबसे बड़ा अज्र his रहे हमारे लगाश रही हैu बहस्ताने के इ communicी स्काफू है कि को मबारग बात देते हैं और पूरी हम लोग की गंगा जमनी तहजीब जिसमें हम लोग कि एक मुलक में रह रहे हैं यहां की आजादी के अंदर हम सब लोगों ने खुड मिलकर के हिसालिया है हम सब लोग जो हैوس इसी धर्ती के हैं और हमनों आपको बता दे कि पुलिस प्रसाशन ने सुरक्षा को देखते हुए शेतर में कड़े इंतिजाम किये हैं जगा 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 जिला पुलिस बल और होमगार्ड के जवान तैनात किये गए हैं गिरिडी से न्यूस के लिए दिनिश कुमार रजा की रिपोर्ट